Hello friends, welcome to my channel Examtayari. हम लोग भाषा कौशल पढ़ रहे थे जो कि टॉपिक सिक्स है हिंदी सिलेबस का, जिसमें मैंने आपको तीन कौशल पढ़ा दिए हैं, श्रवण कौशल, वाचन कौशल और पठन कौशल। और ये लास्ट कौशल है, फिर हमारे टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम पढ़ेंगे लेखन कौशल यानी राइटिंग स्किल। भाषा की ध्वनि को जब प्रतीकों के द्वारा लिखित रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे लेखन या लिखित अभिव्यक्ति कौशल कहा जाता है। यानी देखिए, हम जो बोल रहे हैं, हम ध्वनि जो निकाल रहे हैं, जैसे आ, का, बा, ये सब क्या ध्वनियाँ हैं, या कुछ शब्द भी बोल रहे हैं या वाक्य बोल रहे हैं, हम ध्वनि के द्वारा बोलते हैं। तो उस ध्वनि को जब हम प्रतीकों के रूप में लिख देते हैं तो उसको क्या कहते हैं, लेखन कौशल कहा जाता है। चारों भाषा कौशल में लेखन कौशल सबसे कठिन है। लिखना सिखाना जो होता है बच्चों को वो सबसे कठिन माना जाता है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि चारों में से कौन सा सबसे कठिन कौशल है, तो आप याद रखिएगा कि लेखन कौशल जो है वो सबसे कठिन कौशल है। आपने देखा भी होगा कि बच्चों को लिखना सिखाना थोड़ा कठिन रहता है। उसके बाद है लेखन कौशल की आवश्यकता एवं महत्व, यानी क्यों ज़रूरी है हमें लेखन कौशल सिखाना। विचारों को मूर्त रूप देना व सुरक्षित रखना। देखिए, विचार, हमारे विचार क्या है, वो अमूर्त हैं, है ना, इमेजन है, हमारे माइंड में है, दिख नहीं रहे किसी को, तो उनको मूर्त रूप देना यानी कि दिखने लगे लोगों को, और सुरक्षित रखने के लिए हमें लेखन कौशल जो है वो ज़रूरी है। सुरक्षित रखने का क्या मतलब है, हमें कोई थॉट आया, अगर हम उसे कहीं लिख लेंगे तो वो सुरक्षित हो जाएगा। अगर हम भूल भी गए तो हम उसे देख सकेंगे, अच्छा ये मेरा आइडिया था। तो हमारे पास जो पुरानी नॉलेज है इतने सारे ग्रंथों में, इतनी सारी पुस्तकों में, वो आज सुरक्षित क्यों है, क्योंकि वो लिखित रूप में हमारे पास है। सेकंड है भाषा के पूर्ण ज्ञान के लिए। भाषा का पूर्ण ज्ञान के लिए चारों कौशल बहुत ज़रूरी है, तो उस हिसाब से लेखन कौशल भी ज़रूरी है। थर्ड है लेखन के बिना पाठ्य पुस्तक का कोई अस्तित्व नहीं है, क्योंकि पुस्तकों में क्या है, सब कुछ लिखित रूप में है। अगर लेखन कौशल ही नहीं होता तो क्या पाठ्य पुस्तक का कोई अस्तित्व होता? नहीं होता। फोर्थ है सभ्यता व संस्कृति को संरक्षण प्रदान करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी सभ्यता या संस्कृति सुरक्षित कैसे है या हम उसका संरक्षण कैसे कर सकते हैं, जब हम उसको लिखित रूप में लिख दें। देखिए, आपने देखा होगा कि खोज होती है तो पुराने हमें चीज़ें मिलती हैं जहाँ पे हमें लिखा हुआ मिलता है, तो हमें पता चलता है कि पुराने लोग जो थे वो ऐसा करते थे, चित्र दिखते हैं, है ना, ये उनकी लिपि थी, ये उनकी भाषा थी। हमें कैसे ज्ञान हुआ? क्योंकि हमें वो लिखित रूप में मिला। तो इसी तरह से हम भी अब आगे की पीढ़ियों को कोई चीज़ हमारी सभ्यता संस्कृति के बारे में कैसे दे सकते हैं, उसका संरक्षण कैसे कर सकते हैं, उसमें लेखन कौशल जो है वो बहुत हेल्प करता है।
फिर है हमारा लेखन कौशल शिक्षण के उद्देश्य, यानी लेखन कौशल जब आप सिखा रहे हैं तो उसके क्या उद्देश्य होने चाहिए आपके। पहला है स्वच्छ और शुद्ध लेख, यानी आपको कोशिश होनी चाहिए कि आप शुद्ध, स्वच्छ और शुद्ध लेख बच्चों को सिखा सके। स्वच्छ यानी साफ साफ हो, समझ में आए, शुद्ध यानी उसमें कोई गलतियां ना हो, सही हो। सेकंड है विराम चिन्हों का प्रयोग, विराम चिन्हों का प्रयोग करना सिखाए, कहाँ पे हमें विराम चिन्ह लगाने हैं। थर्ड है अपने विचारों व भाषा को प्रकट करने की योग्यता। देखिए हमारा लेखन का मेन उद्देश्य क्या होता है कि हमारे मन में जो भी विचार हैं उन्हें हम व्यक्त कर सकें। तो एक टीचर की कोशिश होनी चाहिए कि बच्चा अपने विचारों को सही रूप से व्यक्त कर सके, स्पष्ट रूप से व्यक्त करे, जो सामने वाले को समझ में आए। चौथा है व्याकरण सम्मत भाषा का प्रयोग करने में सक्षम हो, यानी हमें ऐसा नहीं है ना कि सिर्फ व्याकरण पढ़ा दी और बात खत्म हो गई। व्याकरण बच्चा जब लिखे तो व्याकरण सहित लिखे, सही रूप से लिखे, उसमें व्याकरण का सही प्रयोग हो। साथ में हम व्याकरण में बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं जैसे पर्यायवाची, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, है ना, इन सब का प्रयोग भी करे तो उसका जो लेखन है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा, प्रभाव पूर्ण होगा। फिफ्थ है अनुलेख, स्वलेख तथा श्रुतलेख लिख सके। अनुलेख, सुलेख, श्रुतलेख क्या है वो आगे आपको पता चलेगा जब आप आ, मैं इसको बताऊंगी कि आ, लेखन के अभ्यास जो होते हैं उनके प्रकार हैं ये, तो ये सारी चीज़ें भी जो है वो बच्चा लिख सके, इसमें निपुण हो सके। छठा है नवीन शब्दावली का प्रयोग, यानी लिखते समय वो नए नए शब्दों का प्रयोग करना आ, प्रयोग करें। सेवन्थ है सही आकार में अक्षरों को लिख सके, बहुत इंपॉर्टेंट है सही आकार में अक्षरों को लिखना, मात्राओं, हलंत आदि का सही प्रयोग सीख सके। एट्थ है लेखन सामग्री को सही से प्रयोग करना सीखे। लेखन सामग्री यानी पेन, पेंसिल, जो भी जिससे वो लिख रहा है उसका सही से प्रयोग करना सीखे, सही से पकड़ना सीखे उसको। छात्रों में बैठने का ढंग उपयुक्त हो, रीढ़ की हड्डी लिखते समय सीधी रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप लिखते हैं तो आपको बिल्कुल सीधे होकर बैठना होता है, पीठ बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, आपकी रीढ़ की हड्डी सीधी रहे, वरना उससे क्या हो सकता है, आपको दर्द हो सकता है पीठ में, किसी तरह की इंजरी हो सकती है। तो बैठने का ढंग भी एक टीचर को सही बताना चाहिए बच्चे को लिखते समय। टेंथ है शब्द तथा वर्णों के बीच पर्याप्त और एक समान दूरी रखना। देखिए मैंने यहाँ पे ये लाइन लिखी है तो आप देखेंगे ऑलमोस्ट हर शब्द के बीच में मेरी बराबर दूरी है, तो ये बहुत ज़रूरी होती है, शब्दों के बीच में भी बराबर दूरी होनी चाहिए ताकि हमें हर एक शब्द, हर एक वर्ण जो है वो अच्छे से समझ में आए। फिर है प्रभावी लेखन के गुण, यानी प्रभावी लेखन आप किसको कहेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं इससे। तो प्रभावी लेखन के क्या-क्या गुण हैं? पहला है लेखन सुंदर, स्पष्ट एवं सुडौल हो, यानी कि अच्छा होना चाहिए, सुंदर होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, जो समझ में आए, अट्रैक्टिव हो। सेकंड है उसमें प्रभावश-, प्रभावशीलता एवं क्रमबद्धता होनी है। प्रभावशीलता यानी प्रभावी हो, क्रमबद्धता क्रम से लिखा गया हो, इस, स्पेस जो है पर्याप्त स्पेस दिया गया हो शब्दों वर्णों के बीच में। थर्ड है भाषा व्याकरण सम्मत हो, व्याकरण का बहुत अच्छे तरीके से प्रयोग किया गया हो, बिल्कुल सही व्याकरण उसमें सम्मिलित हो। फोर्थ है भाषा एवं शैली में प्रभावोत्पादकता हो, यानी जो भी भाषा या शैली का प्रयोग किया गया वो प्रभावपूर्ण हो। फिफ्थ है अभिव्यक्ति संक्षिप्त, स्पष्ट तथा प्रभावपूर्ण हो। अभिव्यक्ति यानी एक्सप्रेशन, जो हमने लिखा है उसका जो एक्सप्रेशन है वो स्पष्ट होना चाहिए, प्रभावपूर्ण होना चाहिए, हमें उसको पढ़ के अच्छा लगना चाहिए, ठीक है। तो वो क्या होगा, प्रभावी लेखन कहलाएगा। उसके बाद है लेखन शिक्षण की विधियाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये निम्न है। पहली है रूपरेखा अनुकरण विधि। इस विधि में देखिए नाम है इसका रूपरेखा अनुकरण विधि, रूपरेखा का अनुकरण करना। इस विधि में शिक्षक श्यामपट्ट या स्लेट या चौक या पेंसिल से बिंदु रखते हुए शब्द लिख देता है। यानी क्या करता है टीचर की स्लेट लिया, उस पर चौक से डॉट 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 करके उस वर्ण को या शब्द को लिख देता है और छात्र उन बिंदुओं पर लिखते, छात्रों को उन बिंदुओं पर लिखने को बोलता है, जिससे शब्द या वर्ण उभर आते हैं। फिर छात्र क्या होते हैं, उन डॉट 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 पे अपने आप से लिखते हैं, उसको मिलाते हुए बिंदुओं को, और जिससे पूरा शब्द जो है वो उभर आता है। ये लेखन का प्रारंभिक चरण है। सबसे पहले बच्चों को लिखना इसी द्वारा सिखाया जाता है। आपने देखा होगा अभ्यास पुस्तिका भी मार्केट में मिलती है जिसमें डॉट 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 करके लिखा रहता है, इंग्लिश हो चाहे हिंदी, हर लैंग्वेज के लिए मिलती है। सेकंड है स्वतंत्र अनुकरण विधि। स्वतंत्र अनुकरण यानी स्वतंत्र रूप से बच्चा अनुकरण करता है। किस तरह? इस विधि में शिक्षक शब्दों या वर्णों को कॉपी या स्लेट पर लिख देता है और छात्रों को उन्हें देखकर स्वयं लिखने को कहता है। यानी इसमें क्या होता है, छात्र श्यामपट्ट पे या स्लेट पे शब्द को पूरा लिख देता है, डॉट डॉट की फॉर्म में नहीं बल्कि पूरा लिख देता है और छात्र स्वतंत्र रूप से अपने आप से उसको देखकर लिखते हैं। ये सेकंड चरण होता है लिखने का। थर्ड है हमारी मांटेसरी विधि। मांटेसरी ने लिखना सिखाने में ज्ञानेंद्रियों के समुचित प्रयोग पर बल दिया है। देखिए ज्ञानेंद्रियाँ कौन कौन सी, आँख, कान, हाथ। उनका मानना था बच्चे जो है ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग करके लिखना सीखे, किसी भी काम को वो खेल कर रुचि के साथ सीखे। तो ज्ञानेंद्रियों के प्रयोग पे उन्होंने बल दिया। इसमें गत्ते, लकड़ी या प्लास्टिक आदि के कटे अक्षर पर बच्चे उंगलियां फेरते हैं तथा बाद में पेंसिल को उन्हीं अक्षरों पर घुमाते हैं। कटे हुए अक्षर होते हैं लकड़ी के या प्लास्टिक के, उन पे बच्चे हाथ फेरते हैं, छूकर महसूस करते हैं किस तरह से उसकी बनावट है। उसके बाद उस पर पेंसिल घुमाते हैं। छात्र अक्षरों के स्वरूप से परिचित हो जाता है और यह एक बहुत ही रुचिकर विधि है क्योंकि उनकी का तीनों इंद्रियां काम कर रही हैं, सॉरी दोनों इंद्रियां काम कर रही हैं, हाथ भी काम कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा बॉडी पार्ट्स काम कर रहे हैं और ये अट्रैक्टिव वे है, इसलिए बच्चों को इसमें काफ़ी रुचि आती है। फोर्थ है जैक टॉट विधि। जैक टॉट विधि क्या है? इसमें बालक स्वयं अपना सुधार करता है, यानी इसमें बच्चे को टीचर नहीं बताता है बल्कि बच्चा जो है खुद अपना मूल्यांकन करता है। इसमें शिक्षक छात्रों द्वारा पढ़े हुए वाक्य को लिख कर देता है। छात्र अनुकरण करके एक एक शब्द को लिखते हुए पूरे वाक्य को लिखते हैं। यानी टीचर क्या करता है कि जो बच्चे ने वाक्य पढ़ा हुआ है उस वाक्य को लिख कर देता है, फिर छात्र उस वाक्य को देख कर एक एक शब्द को लिखते हैं और मिलाते चलते हैं और शिक्षक द्वारा लिखे वाक्य से संशोधन करते चलते हैं, यानी कि मिलाते चलते कि जैसे टीचर ने लिखा है वैसे ही मैं लिख रहा हूँ कि नहीं, खुद ही अपना मूल्यांकन करते हैं। पूरा वाक्य लिखने के बाद शिक्षक मूल वाक्य को बिना देखे उन्हें लिखने को कहता है। फिर क्या करता है, जब एक बार बच्चे देखकर लिख लेते हैं फिर टीचर उनको उसी लाइन को, उसी वाक्य को बिना देखे लिखने को बोलता है। तो ये भी अच्छी विधि है लेखन सिखाने के लिए। लेखन के अभ्यास, अब देखिए लेखन के अभ्यास क्या है, जो मैंने आपको पहले बताया था सुलेख, अनुलेख, श्रुतलेख क्या है, तो वही है यहाँ पे। लेखन अभ्यास को तीन श्रेणियों में श्रेणियों में विभाजित किया गया है, सुलेख, अनुलेख और श्रुतलेख। बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहला है सुलेख। सुलेख, सु से है सुंदर लेख। गांधी जी ने लिखा है सुंदर लेख के बिना शिक्षा अपूर्ण है, यानी अगर आपका लेख अच्छा नहीं है तो आपकी शिक्षा अपूर्ण है। सुंदर लेख को ही सुलेख कहते हैं, ठीक है। स्पष्ट, पठनीय एवं आकर्षक लिखावट सुलेख की आधारशिला। किसको आप सुंदर लेख कहेंगे? जो स्पष्ट हो, पठनीय हो, यानी हम जिसको पढ़ सके और आकर्षक हो, इतनी सुंदर हो, आप अट्रैक्टिव हो जाओ, वाह कितना अच्छा लिखा हुआ है, तो उसको आप सुलेख कहेंगे। ये तीनों गुण जो हैं वो सुलेख की आधारशिला है। सुलेख शिक्षित व्यक्ति का आवश्यक लक्षण है, यानी आप शिक्षित हैं तो आपका जो आपने जो भी लिखा है वो सुलेख होना चाहिए, यानी सुंदर होना चाहिए, पठनीय होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए। यह अच्छे नंबर दिलाने में तथा पढ़ने वाले में रुचि जगाने में भी सहायक। अगर आप अच्छा लिखते हैं तो देखा आपने कि अच्छे नंबर मिलेंगे, साथ में पढ़ने वाले को भी रुचि आती है, इंटरेस्ट आता है कि इतना सुंदर लिखा है, देखिए क्या लिखा है। तो ये सुलेख के गुण हैं। सेकंड है हमारा अनुलेख। अनुलेख क्या है? अनुलेख, अनु यानी अनुकरण करते हुए लिखना। अनुलेख का अर्थ है किसी लिखावट को देख कर लिखना। अनुकरण आप जानते हो, नकल करना, तो देख कर लिखना। अनुलेख के लिए प्रायः अभ्यास पुस्तिका में ऊपर की एक पंक्ति में कुछ वर्ण या शब्द या वाक्य लिखे होते हैं। देखिए अनुलेख के लिए क्या होती है, अभ्यास पुस्तिका आती है, उसमें आपने देखा होगा कि एक लाइन में लिखा हुआ होता है, मोटे मोटे काले अक्षरों में कुछ वर्ण या शब्द या वाक्य लिखे होते हैं और नीचे की पंक्तियाँ रिक्त होती हैं, नीचे लाइन खाली होती है। छात्र ऊपर वाली पंक्तियों को देखकर नीचे की पंक्ति में स्वयं लिखते हैं, यानी वो क्या करते हैं, ऊपर वाली पंक्ति से अनुकरण करते हुए लिखते हैं, देख कर लिखते हैं। हस्तलेख सुधार में अनुलेख का विशेष महत्व, यानी कि राइटिंग को ठीक करने में अनुलेख का विशेष महत्व, क्योंकि उसमें देख देख के बच्चा अक्षर बनाना, सही लिखना सीखता है। छोटी कक्षाओं में इसका विशेष महत्व है।
थर्ड है हमारा श्रुतलेख। श्रुतलेख जिसको इंग्लिश में डिक्टेशन भी कहते हैं। श्रुतलेख, श्रुत यानी सुनना, तो सुनकर लिखने वाला लेख जो होता है उसे श्रुतलेख कहते हैं। सुनकर लिखे हुए लेख को श्रुतलेख कहते हैं। इसमें शिक्षक बोलता है एवं छात्र उसे लिखते हैं। यानी इसमें क्या होता है, आपने डिक्टेशन आपको कराई जाती होगी छोटी क्लास, छोटी नहीं, जब आप क्या होता है कि आपको सारी नॉलेज हो गई होती है मात्राओं की, शब्दों की, तब श्रुतलेख कराया जाता है कि आप सुनकर लिख सकें। तो इसमें टीचर बोलता है और छात्र लिखते हैं। इसमें शुद्ध लेख, स्पष्ट लेख तथा गति पर ध्यान दिया जाता है। यानी बच्चा कितनी, जो मैं बोल रहा हूँ उसको सही से उस स्पीड के साथ लिख पा रहा है कि नहीं, स्पष्ट लिख पा रहा है कि नहीं, शुद्ध लिख पा रहा है कि नहीं, गलतियाँ तो नहीं कर रहा, मात्राओं की गलतियाँ तो नहीं है, इन सारी चीज़ों का ध्यान दिया जाता है। शीघ्रता, सुंदरता और शुद्धता के साथ लिखा हुआ लेख ही वास्तव में श्रुत लेख है। तो श्रुत लेख के क्या गुण है? शीघ्रता, सुंदरता और शुद्धता। इसमें वर्तनी का मूल्यांकन हो जाता है। वर्तनी यानी जो हम बोल रहे हैं टीचर, उसको बच्चा सही से समझ पा रहा है, लिख पा रहा है इस चीज़ को, इसका मूल्यांकन हो जाता है। नेक्स्ट है लेखन शिक्षण में ध्यान रखने योग्य बातें। यानी लेखन हम जब सिखा रहे हैं बच्चों को तो हमें क्या-क्या चीज़ों पे ध्यान रखना है। पहला है बैठने का ढंग। लिखते समय छात्रों की रीढ़ की हड्डी सीधी रहे। ध्यान देना है कि बच्चे जब लिख रहे हो तो बिल्कुल सीधे बैठे, उनकी रीढ़ की हड्डी सीधी रहनी चाहिए। सेकंड है अभ्यास पुस्तिका को आंखों से लगभग एक फुट दूरी पर रखना चाहिए। अभ्यास पुस्तिका जिससे देखकर बच्चे लिख रहे हैं वो लगभग उनकी आंखों से एक फुट की दूरी पर होनी चाहिए। थर्ड है पहली तथा दूसरी उंगली के बीच में कलम को रखकर अंगूठे से पकड़ना चाहिए। ठीक है, कलम को निब से एक इंच ऊपर पकड़ना चाहिए। ठीक है, जैसे आपकी कलम है तो जैसे ये आपकी कलम है तो आपने देखा ये हम दो उंगली और अंगूठे के बीच में रखते हैं और ये नहीं कि बिल्कुल यहाँ पास से पकड़ रहे हैं, एक इंच निब से एक इंच की दूरी होनी चाहिए। फोर्थ है सुडौल अक्षर व सुंदर अक्षर लिखने चाहिए। अक्षर सुंदर होने चाहिए, सुडौल होने चाहिए, सही बनावट होनी चाहिए उनकी। फिफ्थ है शिरारेख अक्षर का आवश्यक अंग है, इसका प्रयोग किया जाना चाहिए। शिरारेख यानी जो हम ऊपर लाइन खींचते हैं तो शिरारेखा जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो उसका प्रयोग अवश्य करना चाहिए। सिक्स्थ है लिखने का क्रम बाएं से दाएं होना चाहिए। जो हम लिख रहे हैं उसका क्रम जो होना चाहिए वो बाएं बाएं से दाएं होना चाहिए। हम जो अक्षर बना रहे हैं यानी कि पीछे से पहले ए बा है ना, इधर से बनना चाहिए, बाएं से दाएं की ओर होना चाहिए। सेवन्थ है लिपि प्रतीक। लिपि के प्रतीक, हर भाषा की अपनी एक लिपि होती है, उसके कुछ प्रतीक होते हैं जैसे विसर्ग, मात्राएं, हलंत, इन सब का प्रयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए। एट्थ है वर्णों की खड़ी रेखाएं तिरछी ना होकर सीधी होनी चाहिए। यानी जो भी हम वर्ण लिख रहे हैं वो तिरछे टेढ़े नहीं होने चाहिए। लाइन है देखिए ये सीधी होनी चाहिए, तिरछी नहीं होनी चाहिए, अक्षर सीधे लिखने चाहिए। नमा है अभ्यास बहुत आवश्यक है। लिखने सिखाते समय बच्चों को अभ्यास कराना बहुत ज़रूरी होता है। ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास कराना चाहिए ताकि उनकी लिखावट अच्छी हो सके, सुंदर हो सके और अच्छे से वो लिख सकें।
तो ये था हमारा लेखन कौशल और यहाँ पे हमारे कौशल, भाषा कौशल ख़त्म होते हैं, ये टॉपिक फिनिश होता है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आए हो चारों कौशल। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।